डूंगरपुर में अंधविश्वास के चलते दिल दहलाने वाली घटना, किशोरी ने अपनी ही सात वर्षीय भतीजी का सर तन से किया जुदा। पिता और भाई पर भी किया हमला, हरियाली अमावस्या की पूजा के दौरान हुआ मामला। डूंगरपुर ज़िले के चितरी थाना क्षेत्र के झिझुआ फला गाँव में एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई। आस्था की आड़ में अंधविश्वास के चलते एक किशोरी ने अपने अंदर माता का आना बताया और जमकर उत्पात मचाया। इसी दौरान किशोरी ने नंगी तलवार से अपने सात साली की मासूम भतीजी का सिर तन से जुदा कर डाला। पिता और भाई पर भी हमला किया, जिससे वो घायल हुए। पुलिस ने किशोरी को गिरफ़्तार कर लिया। थाना अधिकारी गोविंद सिंह ने बताया कि चितरी झिंझुआ फला में शंकर पुत्र रामजी डेंडोर के घर हरियाली अमावस्या के दिन से दशा माता की प्रतिमा की स्थापना कर रोजाना सुबह शाम पूजा अर्चना चल रही थी। रविवार को रात को आठ बजे कार्यक्रम शुरू हुआ और देर रात तक चलता रहा। इसी दौरान शंकर की पंद्रह वर्षीय पुत्री हाथों में नंगी तलवार लेकर घर के आँगन में दौड़ने लगी। शंकर और उसके बेटे ने उसे पकड़ने की कोशिश की। इसी दौरान उसने दोनों पर हमला कर दिया, जिससे दोनों घायल हो गए। अंदर घर के सात साल की वर्षा सोई हुई थी। उसे घसीट कर बाहर लाई और ताबड़तोड़ उस मासूम की गर्दन पर तलवार से हमला करना शुरू कर दिया, जिससे उसका सर तन से जुदा हो गया। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और किशोरी को गिरफ़्तार कर लिया।